Hey friends, welcome back to my channel medical की दुनिया में आपका बहुत बहुत welcome है। Myself Gulzar and we talk about mouth ulcer. जो आज का हमारा टॉपिक है वो माउथ अल्सर से रिलेटेड है। मैं माउथ अल्सर से रिलेटेड आपको सारी जानकारी दूंगी। माउथ अल्सर में क्या खाना चाहिए, क्या अवॉइड करना चाहिए। माउथ अल्सर जो कि हमारे बॉडी में विटामिन B12 की डिफिशिएंसी से भी हो जाता है। कभी कभी बॉडी हमारी बहुत ज़्यादा हीट हो जाती है, जैसे कि हम ज़्यादा जंक फूड्स और हॉट चीज़ें खाते हैं, उसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन और एसिडिक फूड जो खाते हैं, जो मसालेदार खाना होता है और हॉट चीज़ें खाने से भी हमें माउथ अल्सर की प्रॉब्लम होती है। कुछ लोग जैसे कि अल्कोहल का यूज़ करते हैं, सिगरेट का यूज़ कर सकते हैं, तंबाकू का, इन सारी चीज़ों यूज़ करने से भी हमें अल्सर की प्रॉब्लम हो सकती है, जो कि बहुत ज़्यादा पेनफुल होती है। हमारी लिप्स और टंग्स में माउथ अल्सर के केसेस आ जाते हैं। नॉर्मली ये 20% से 30% लोगों में माउथ अल्सर की प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन होती है, जो कि रेड कलर के होते हैं, सर्कल में बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होते हैं। आप उस समय कुछ भी खाने में आपको बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। आप अगर कुछ खाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा पेन फील होता है। जो उसके सिम्टम्स होते हैं वो रेड कलर के होते हैं। माउथ अल्सर जो कि रेड कलर के होते हैं, लिप्स पे भी होते हैं, टंग पर भी पाए जाते हैं। तो ये रेड कलर के होते हैं, इसमें स्वेलिंग भी होती है और इन्फ्लामेशन आ जाती है। तो हम एंटी इन्फ्लामेटरी यूज़ करके भी इससे रिलीफ पा सकते हैं। और हमारे पास जो है Soregel है, इस समय ये इंटास कंपनी का Soregel है, जो इंटास कंपनी ने बनाया हुआ है। जो कंपोजिशन है इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ, दो चीज़ें अवेलेबल हैं, क्लोलिन सैलिसिलेट है और लिग्नोकेन है। जो कि हमारा क्लोलिन सैलिसिलेट है ये हमारा एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीबैक्टीरियल में यूज़ होता है। और जो दूसरा हमारा है लिग्नोकेन HCl, ये हमारा एक तरह से लोकल एनेस्थेटिक भी होता है, एनेस्थेटिक होता है, जो कि हमारे अल्सर के ऊपर लुब्रिकेंट, जो उसकी अल्सर में जहाँ पे अफेक्टेड एरिया होता है वहाँ आपको फिंगर से वहाँ पर लगा देना है, जिससे लुब्रिकेंट मतलब इसके अंदर जो प्रॉपर्टी होती है वो उसको बहुत ही लुब्रिकेंट मतलब चिकनाहट के तरह कर दे, जिससे कि अल्सर की ग्रोथ नहीं बढ़ पाती है। तो ये कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम की वजह से भी हमें माउथ अल्सर होता है और डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा सही से नहीं होता है, उसकी वजह से भी माउथ अल्सर हो जाता है। मैं आप जो कि ठंडी चीज़ें ज़्यादा खा सकते हैं, जैसे कि फ्रूट्स, सैलेड और वेजिटेबल सकते हैं। इसमें B12 भी प्रेजेंट होता है, vitamin A, vitamin C and zinc भी अच्छी तरह में अवेलेबल होता है। जिस वेजिटेबल और फ्रूट्स, आइसक्रीम, ठंडी चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि हमारा माउथ अल्सर जो है वो नॉर्मली विदाउट किसी मेडिकेशन के भी ठीक हो सकता है। में हमें क्या नहीं खाना चाहिए माउथ अल्सर में? हमें गर्म चीज़ों को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए, जैसे कि हमें चाय भी नहीं पीनी चाहिए, हमें कॉफ़ी भी नहीं पीनी चाहिए, अवॉइड करिए।
कि जब वो ठंडा हो जाए तब उसको आप खा सकते हैं। अदरवाइज़ आपका जो ulcer है वो इन सारी चीज़ों से और ज़्यादा बढ़ सकता है, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन सारी चीज़ों का प्लीज़ ख्याल रखिए कि आपको गर्म चीज़ें बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है, जंक फूड भी नहीं खाना है आपको, ताकि आपका ulcer जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। और जो लोग अल्कोहल, तम्बाकू, सिगरेट, पान मसाला, प्लीज़ इन सारी चीज़ों को अवॉइड करिए जब तक आप में ulcer है। वैसे तो इन सारी चीज़ों को यूज़ नहीं करना चाहिए, ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक। माउथ ulcer की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, हम ट्रीटमेंट करने के बाद भी वो ठीक नहीं होता है। हमारा जो माउथ ulcer होता है, माउथ ulcer भी कई टाइप्स के होते हैं, तो कभी कभी छोटे माउथ ulcer में हम इस Soregel का यूज़ करके रिलीफ पा सकते हैं, जिससे हमारा 2 से 3 दिन में माउथ ulcer हमारा ठीक हो जाता है। ये नॉर्मली एक दिन में 3 से 4 बार लगा सकते हैं और आपको इसको लेना नहीं है क्योंकि ये थोड़ा टॉक्सिक भी होता है। तो आपके अंदर जो सलाइवा आता है, लार आती है, आप उसको बाहर निकाल सकते हैं, आपको अंदर लार को नहीं लेना। कभी कभी आपके माउथ ulcer में पेन नहीं होता है, उसमें सिस्ट आ जाती है, उसकी वजह से आपको फीवर होता है और कभी कभी उसका साइज़ भी इंक्रीज़ हो जाता है। सो प्लीज़ ये जो सिम्टम्स होते हैं वो कुछ ज़्यादा ही डेंजरस होते हैं, तो आप प्लीज़ एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए कि ये सारी चीज़ें क्यों हो रही है। I hope आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर दूसरों तक शेयर करिए और अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। हम।